काफ़ी समय से अयोध्या विवाद चर्चे में था, लेकिन इसी बीच अयोध्या के राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद से जुड़े ऐतिहासिक जमीन विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने रामलला विराजमान को मुख्य पक्षकार माना है। वहीं निर्मोही अखाड़े के दावे को खारिज कर दिया गया है। निर्मोही अखाड़े को सेवायत का अधिकार नहीं था। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक मस्जिद के नीचे विशाल रचना थी जो इस्लामिक नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पूर्व वीएचपी प्रमुख प्रवीण तोगड़िया ने बयान देते हुए कहा कि लाखों कार्यकर्ताओं को हमारा सलाम। अयोध्या की दो दशमलव सात सात एकड़ जमीन अब रामलला विराजमान को सौंप दी गई है। मीडिया से बातचीत के दौरान जफरयाब जिलानी ने कहा कि सुन्नी वक्फ बोर्ड फैसले को चुनौती देगा। उन्होंने फैसले पर असंतोष बयान व्यक्त किया। सुप्रीम कोर्ट ने अपना आदेश सुनाते हुए सरकार पर भी कुछ शर्तें रखी हैं, जैसे तीन महीने के भीतर एक स्कीम बनाकर एक ट्रस्ट का गठन करना जो मंदिर बनवाएगी। हम आपको बता दें कि मुस्लिम पक्ष अपनी बातों से यह सिद्ध नहीं कर पाए कि विवादित भूमि पर उनका एकाधिकार है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को आदेश देते हुए कहा कि मुस्लिम धर्म को भी वैकल्पिक स्थान पर जमीन दिया जाए जहां वह अपने मस्जिद को बना सके। सुप्रीम कोर्ट ने और भी बातों पर रोशनी डालते हुए कहा कि इलाहाबाद हाईकोर्ट का वो आदेश जिसमें सुन्नी वक्फ बोर्ड को जमीन का बंटवारा करने को कहा गया था वो गलत था। और हम आपको ये भी बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र व राज्य सरकार के साथ सलाह करते हुए ये आदेश दिए हैं कि सुन्नी वक्फ बोर्ड को पांच एकड़ जमीन दी जाए जिस पर वो मस्जिद का निर्माण कर सके। इसी के साथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बाकी की याचिकाएं जो लंबित थीं उन्हें खारिज कर दिया है। हम आपको बता दें कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने रामलला के वकील पराशरण व सी एस वैद्यनाथन और हरिशंकर जैन की सराहना की।